करीजी क्लाउंज कर नाव हम सेकेंड एपिसोड लेके आए हैं क्रेजी क्लाउंज का जब हमनेकल पहला प्पबिच किया तो हमको उसका बहुत feedback मिला कि जो भी हमने बताया जो भी एक्सपिरिंस हमने बताना स्टार्ट किया वो शायद उतना कनेक्ट नहीं हुआ लोगों से हुआ कनेक्ट पर उतना नहीं हुआ ऐसा आपको फीड़बेक मिला है हमारे जानने वालों से, हमारे सबस्क्राइबर से तो आज हम कोशिश करेंगे कि हम पूरा कनेक कर सके आपसे जो हम बात करें उससे हम पूरी तरीके से कनेक करें ठीक है? तो आज का हमारा फोकस यही रहेगा और हम जो हमने कल जहां से शुरुआ की थी उसके बाद से हम आज इसको शुरू करते हैं बिलकुल, बिलकुल, जी, ओके, तो एक चीज और थी, जो हमने कल हमको सुनने में आया, जो हमको मेरा फीदबैक लेगों से की, आप ने जो नाम रखे हैं, क्लाउन, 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 क्लाउन टू, वो किया एना ο एक सायए और क्लाउन, जी, तो अगर आप लोग कोई प्रूनान भाजन लगार, जी, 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 नाम को क्या हो सकता है और इंका नाम क्या हो सकता है औरिना Anda W senator b À sur. तो इसका मतलब हम को एक नाम चाहिए तो अगर आप जुदर्शक है जो ओडियन्स है अगर हमको नाम देते तो विल बेरी हैपी तो टेक दूस नेम्स राइट ओके अब शुरू करते हैं आज का पॉड़कास्ट तो हमने जो कल बात किया था हमने इनके एक्सपीरियंस के बारें बात किया था कि आपने जो अपना केरियर स्टार्ट किया जीरो से केरियर स्टार्ट किया आई डिज्टी में तो आपका कैसा एक्सपीरियंस था आप ने इन्होंने बताया इन्होंने किस कंपरीन से स्टार्ट किया था कैसे इंटर्वी हुआ आने के बाद कैसे ट्रेनिंग हुई फिर ट्र अब हम इनसे तो लगा पूछेंगे और कि वो तो एक एक दम स्टार्टिंग एक्सपीरेंस था अभी अभी तक इनोंने वो एक्स्पीरेंस बताये नहीं जहां पर यह काम के बारे में बता सकते हैं कि जब यह इनोंने एक्चली कुछ काम करना स्टार्ट किया जो डिलिवरी ज करते हैं, लेकिन पधाई उनको तब नहीं संगे मैं आता है कि वो पढ़ाई का यूस क्या है आगज हां आगे जा Detective How that अब आते हैं आपके उपद आपने जहां से कल आपने छोड़ा था कि आपके ट्रेनिंग हो यह आपको प्रोजेक्ट मिल गया तो जब प्रोजेक्ट मिल गया अभी आपको यह सोचना है कि आपको काम क्या करना है आप ऐसा क्या करोगे कंपनी में जाके जो जिस से जिसको जॉ जोलाएगा ज़ोब समत को गया योग जाती हो कुछ काम करते हो और उससे आप पैसा कमाते हो यह जाब होता ना तो छुछा मिससी को पूछओ कि पैसा कि आप गया और ता देंड इसकार जौब 먹을 को पिसे और तो आई टी में आपने क्या करते हो ऐसा जॉब आप उसे पैसा कमाते हैं आपको भी कुशन रहा होगा तो आपने अब बताइए आपकी ट्रेनिंग के बाद जब आप प्राजिक में आए है तो आपका एक्सपीरिंस कैसा रहा है कैसे आपने हाओ डियू अचली मेड यर वे इ तो जैसे ही में ओन बॉर्ड हुआ है जैसा कि लोगों पर लास्ट विड can में इस बारे में बात की थी हमारी वह रही कि यह रहा हमें how's your experience भेला एंट ट्रेंग के दर मारे की जो हमारी 13 ह्ची झारान पको बहुत ब्रीफ में मुझें siln회 कर रहे आगे जाकि आपने को सुनने वाले हैं लें कि इंपलिमंट करने वाले हैं थो झतक्रिंडर रॉन यया करद नहीं तो काम कैसे होता है वह में नहीं सुनु कर लगाओ आप तो सारे नयए वर्ट होगा कुछ आप अबट जया दे हैं ऐसे एक था कि आपका प्यार होता है प्यार प्यार पिल रिक्वेस्ट पूल रिक्वेस्ट इसको बहुत बाद ने मुझे पता चला करीब साथ से आठ दिन के बाद प्रडेक्ट में आने के बाद कि वो क्योंकि मैं म गुष रहें पर दुझ जब आप ने अपना जो प्राजिक में आए वो आप तब का एक्सपीरियन्स बताए कि आपका लोगों से और आपने बास जब आप जॉब करते हो तो सिर्फ आप सिर्फ आप टेक्नोलोजी कां काम नी करते को तो शर्फ वही एक काम नहीं होता है यस लोग के साथ behavior भी होता है आपका लोग आप से कैसे behavior करते हैं उसकी वजह से आपके काम पर impact आता है, सब पुछ आता है सब कुछ matter करता है तो जब आप नए project में आई जहाँ पर इतने सारे लोग already हैं, इतने experience के लोग हैं, managers हैं architects हैं, lead है UI developers हैं, back-end developers हैं, cloud developers हैं सब हैं, आपने अपना रास्ता कैसे बनाया तो यह बहुत ही interesting topic होने वाला है, यह लगता है आगे जाके, तो हम जब project में आये उसके बाद, जो first thing हमने करी वो यह था कि हमारी project में आने के बाद भी थोड़ी training हुई यह सा हमने बताया आपको previous video में तो हम काफी लोगों से मिल चुके थे उस training के दोरान, जो project में काम करते थे काफी senior से हम अलड़ी मिल चुके थे उस training के दोरान, तो हमारा one-to-one introduction almost हो गया था सारी top leads है, जो project में lead है, architect है, कोई designer है, या फिर scrum master है तो उन सबसे हमारा introduction हो चुका था तो kind of you started feeling comfortable ना और हमाई थोड़ी यह जिज़क भी छूट गई कि sir madam बोलने वाली वस training के दोरा आपने बोला scrum master यह बताना पड़ेगा आपको आपने बोल दिया scrum master सबको तो नहीं पता हो सकता मास्टर क्या होगा आपको बताना पड़ेगा बाद में बचसे लिए बाद में बात करते हैं अभी आप बताईए हाँ तो उसके लिए वेट करिए हम बाद में जरूर इस topic पर दुबार आएंगे कि scrum master क्या होता है प्रजेक्ट में चली चली अब यह आप आपके प्रजेक्ट में आने के बाद सबसे पहले तो हमें के लाट हुआ ठीक है के बिन के बिन तो मैंने इसको अलाट होता है डिरेक्टर्स को अलाट होता है बट हमारे लिए वो के भी नहीं था जो हमें एक सीट मिली वह हमारे ले काइंड ऑफ यह थी हम उसको के बिन करते थे उसको के बिन नहीं होती थी उसको क्यूबिकल वोलते हैं यह वह बहुत बात ने बदा चला यह मैं आपको अभी डिस्क्लोस करना चाहता हूं कि आप उसको समझने में मुझे करम से कम दो दिन हपते लग गई यह सरे क्यूबिकल्स होते हैं उसको एक अवर जारगन दिया कि इसको नाम होता है ओडी सी एक बड़ा स्पेस होता है जहां पे बहुत सारे ऐसे क्यूबिकल्स होते हैं कि सब लोग ऐसे कर कि हैं एदर अधर बैट जाओ अपना पां स्टार्ट करो चारजर लगाओ लगा और ल कि आप लिए सी बोलते हैं उसको अडिशी है आफ शोर डवलोप्मेंट सेंटर है ये इसको फिल फॉर मोटा आफ शोर डेवलोप्मेंट सेंटर जब होता है वो इंडिया में जो काम होता है वो मुस्टली बाहर से आता है तो जिसते भी ये companies हैं वो किसी ने किसी customer के लिए काम करती है उनके लिए software बनाती है product बनाती है तो ये जो development center है वो customer के लिए नहीं है तो customer तो onshore हो गया onshore हमारे इंडिया में भी हो सकता है इंडिया के बाहर भी हो सकता है बट जब ये development center उनकी तरफ नहीं है और ये पॉंटनी की तरफ है इसलिए उसको offshore development center कहते है ODC चलिए आगे बहुए तो उस ODC के इंटर हमें फिर एक cubicle दे दिया गया जैसे क्या आपने बोले उस cubicle पे हमारे साथ के हमारे freshers group के दो-चाल लोग हमें और मिले जो कि हमसे तीन मैने पहले on board हुए थे उस project में तो हमें ये लगा कि सबसे पहले point of contact हमारा क्या होगा क्योंकि since वो हमारे ही age group के हैं हमारे experience level के हैं almost तो उनसे हम ज़्यादा comfortable थे बात करने में initially तो हम उनी को पहले अप्रोच करते हैं कि since तीन मैने से अल्रेडी इस project में हैं तो इन्हें काफी चीजे पता होंगी इस project के बारे में कि ये project के ceremonies क्या है ये कैसे दन होता है इसका architecture क्या है क्या delivery model है क्या sprint review है ये सारे जार्गयन से है sprint review and all अगर आप लोगों के नहीं पता तो हम उनके द्वारा बात करेंगे कभी तो ये सब बारे में सबसे पहले हम उनके पास जाते थे उनसे कुछ-कुछ चीजे POC करने के लिए लेते थे कुछ proof of concept करने के लिए उनसे मांगते थे कि हमें भी कुछ चिखाओ तो हमें वह कुछ या तो टुटोरियल्स के कुछ लिंक देते थे लिंक्स देते होंगे वह आपको नहीं तो डॉक्मेंट्स देते होंगे पढ़ने को नहीं तो वह खुद बताते होंगे देखो बैटो ऐसे होता है डिफिरिंट डिफिर्ण वह आप बढ़ता दिग्त नहीं इसको ऐसे करते है इसको ऐसे करते हैं लेकिन उसमें सबसे बड़ा चालेंजिए आता था तो जैसे ही टुटोरियल्स के अंदर कोडिंग वाला पाइट थोरी खतम होने के बाद में हम वोग टुटोरियल कोज कर देते थे यह यह तो इंप्लिमेटेशन बता रहा है पहले दिन में तो थियोरी पढ़के हमारा काम वहां पर बंद कर दे जाते हैं तो फिर उन्होंने बोला कि आप आओ हमने कुछ प्योश्य पर रखती हैं तो हम उनके सिस्टम पर किनाराया यह से बैढ़ जाते थे जाके सिस्टम पर चेयर लगा गया अपनी और उनके सिस्टम में देखते रहे थे थे कि विदगर कहा लगा रहे हैं अप्लिकेशन वह रन क जोटर भूम रहा है यह सब चोटे चोटे कि उसी करते दिसा आप लोग सब लोग नॉर्मल यह कोई वेबसाइट ओपन करते होंगे तो आपको बहुत सारा चीज़े दिखता हुआ अच्छा लगता हुआ कंट्रोल जोते में दिफ्रेंट यह से चल रहा है वह से घूम रहा है यह अधर यह से ओपन हो रहा है यह से स्लीड होया तो वह सारे चीजे बता रहे नहीं तो बड़ी के दिख के इस अधर नोरा तो हम क्या करते थे एकी बार में बहुत सरे सवाल डाग देते थे लिए वह जब बात आती है कि एक आता है रीड करना कि टेक्नोली कैसे चलती है एक आता है उसको क्यांग पर लगाना है कि जब एक पर्टिक्लर आप बोलता है नहीं यह वेबसाइट बनाऊगा या यह सॉफटर बनाऊगा तो उसके लिए एक अलग लेवल का कोडिंग लगता है उसके अशर्वडेवसिंपल लगी नहीं सकता है जो आप सब लोग जैसे यह लोग प्रोगाम बनाते होगे सी प्लॉस में जावा में लिए नहीं चलता है यह लोगड्ने के ठीक है कि नई चीज कैसे सीखे जाये बट यह अलग लेवल का होता है को निच्छ चलिए तो फिर उसके तो गवराहत कम हुई लेकिन क्या होता है कि जब तक आप देखते हैं दूसरे के स्क्रीन में आपको बड़ा अच्छा रखता है सब्खुछ देखके कि मैं यह कर लूँगा लेकिन फिर जैसे ही अपनी पर जैसे जैसे आपने फाइल बनाई में अब उसमें करूं किया लिगन अपने पर भी दाते तो हम यह देखते ही अपने में आता है उसमें तुर्रम खा हो तो हम यह आइंटिफाई करते तो रहर देखते ही वहां पर एक जाती थी ती कॉन्फीगरेशन्स या फिर कुछ आपके एंवर्यमेंट स्पेसिक कॉन्फीगरेशन्स है तो बेसिकली वहां आप चलाते थे वह चलता नहीं था क्यों कुछ तो फर्क रहता होगा क्या आप हो आपको सब कुछ नहीं पता है तो मेरे हैल से जो चीज है कि आपने कुछ किया हो नहीं चला तो ये लव निगम है जो कि आपको कोई एक बार में देखिंड है कोई बोले कि नैब बैठो हम स्टेशन लेंगे हम आपको सब कुछ बता देंगे इस के कि अपने लिया है और किसी से कोड या कुछ लिया है वो चल नहीं रहा हमारे मशीन पर हमारे कम्प्यूटर पर हमारे लाप्टॉप पर तो हमें उससे गवराना है नो हमको वह लर्निंग के तरह लेना और सबसे बड़ी बात है कि इसमें को यह आपको आपको यह नहीं समझता कि आप बेवकूफ हो, क्योंकि फ्रेशर से, ग्रेजुट से, एक्टेशन लिस्ट होती है, कि आप पूछते हो, और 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 आप सब्सक्राइब कर दो यह काम कर दो मेरे सामने अगर मुझे एक लाइन आती ही पहले तो मैं भूल जाए था है आति है अगर मैं आपको बात बताता हूँ और आप सब को तूकि मैंने बहुत सारे ग्राजुएट्स को फ्रेशर्स को ग्रूम किया है मैं भूत टाइम से इंडस्ट्री मेरा तो मैंने खुद भी फ्रेशर रहा या मेरा मैनेजर क्या सोचेगा या मेरा जो दाशमेट है वो कर ले रहा है अगर तो वो क्या सोचेगा नहीं यह जजमेंट नहीं रखना है आप सीखने आए हो अगर आप जजमेंट को जादा सोचोगे तो आप नहीं सीख सकते हो आपको सीखना है तो आपको जजमेंट को एक फ्रेशर का एक ग्रेजुट का जब वो IT इंडस्ट्री में आते हैं यही एम होना चाहिए अगर आगे तक सीखना है और अपना बेस स्ट्राउं करना है और आगे सकस्स गेन करना है तो यही यही मैं बात हूं कि प्लस पॉइंट में फ्रेशर के लिए बहुत प्लस पॉइ करेंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं अपनी लाइनिंग में और यू कैना अज का वीडियो हो गया है और 21 अब 20 में का तो हम इसको रैप करेंगे हम इसी हम लोग ट्राइए वीडियो चोटे रखें अभी के लिए आगे लिए आगे जाके तो तो आपका एक्सपीरिंस आप जो बता रहे हैं, बदेन बिफोर वी क्लोस दिस इंट कुछ इसा बताना चाहेंगे आप जो की छोटे स्थाइन बताई जा सके और आप प्लीट रवाइन ना सुनाएं इसके बारे हैं मैं तो यही कह सकता हूँ छोटी सी बात के लिए कि कुछ लोग आपको प्रजेक्ट में जाओगे तो चाहे सीनियर मतलब लेवल में हो या जूनियर लेवल में हो कुछ लोग आपको बहुत फणी मिलने वाले हैं तो आप उस टाइम को लिटरली आप लोग इंजॉय करिए किस अब है कौन वत है से नाम तो नहीं लेंगे देखिए अब को एक्जाम्पल जरू देंगे आपको रियल सेसे जरू बताएंगे तो आपको पंफटेबल होगा कि अब जोफिए जोएं कर रहे हो तो आप यहां जोईन नहीं है कि लाइफ बाटिफिकेट होने वाले लाई ला आज खाने कहां चल रहे हैं कलका का ट्रिफ का प्लान है येस येस आफको से लोग आशले के बढ़ जाते हैं तो आइसे लोग आपको जबूर मिलेंगे वेरी गुट ओके तो आपको अभी वीडियो हो गया है तो तो इसको आज को वाइंड करते हैं और हम नेक्स्ट वीडि आज करेंगे प्लान हम इसको इंटरस्टिंग माने का कोशिच करेंगे फिर्फ करेंगे कि अमारा एम यही है कि हम आपको ज्यादर सब्सक्राइब करा हैं कि जब आप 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 एट इंडिस्ट्री में आते हो और फोकुसिंग मोह मेजरली जितना भी इंजिनेंगे जो भी सब्सक्राइब करेंगे और आपको एक आइडिया हो कि हां ऐसा होता है ऐसा आप खुप कर सको ठीक है तो आपको यह ज़्यादा है कि आप जब आप उस वर्ल्ड में जाओ तो आप इसको एजिले डाप कर सको तो हमारा एम यहां पर यह है तो फीडबैक्स और आज के लिए करते हैं हम इदरी फिनिश करते हैं हम नेक्स्ट पॉड्कास में मिलेंगे आए यह जल्दी रिकॉर्ट करने कोश्क करेंगे मिलते हैं आप से नेक्स्ट पोड्कास्ट थैंक्यू सी वैस्ट आप